नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam GuiDaNce पे। आज का टॉपिक Quadratic Equation, जिनके प्रश्न प्रायः सभी Competitive Exams में बनते हैं। अगर आपने इसकी BASIC वीडियो न देखी हो तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, उसे ज़रूर देखें। वीडियो पे आगे बढ़ूं उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें, जिससे प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको खुद ही मिल जाएगा। पहला सवाल, x square minus seven x plus six बराबर ज़ीरो। आप देखो, एक कॉन्सेप्ट आपको मैंने इससे पहले वाली वीडियो में दी है। X square minus sum of roots x plus product of roots बराबर ज़ीरो। ये रूट्स क्या होता है ये मैंने आपको बताया था। आप यहाँ पे रूट्स के बारे में सोचो, ये एक्स स्क्वायर यहाँ पे आपको दिख रहा है, आपके इक्वेशन जो फॉर्म होते हैं उसमें भी ये रहते हैं। माइनस ये पहले से था आपका। सम ऑफ रूट्स सोचो कि ये सात कैसे होगा, कौन सा वो दो रूट होगा जो सात जोड़ने पर देता हो और गुना करने पे छः ही देता हो, जैसा यहाँ पर आपको दिख रहा है। आप यहाँ पे अगर देखोगे तो रूट्स में छः इंटू वन यानी छः इंटू वन क्या होता है, सिक्स इंटू वन सिक्स ही होता है। प्रोडक्ट ऑफ रूट्स आपका क्लियर हो गया। साथ ही साथ इन दोनों को जोड़ोगे तो छः और एक जोड़ने पर क्या होता है, सात होते हैं। यानी वो दोनों रूट्स हैं कौन कौन, छः और एक। ये माइनस का टेंशन नहीं है क्योंकि माइनस तो पहले से होता है। होप सो आप समझ में आ रहा होगा आपको। तो छः और एक आपका राइट आंसर है। बढ़ते हैं आगे। A square plus ten, ten A plus sixteen is equal to zero. अब यहाँ पे अगर फोकस करो इसी क्वेश्चन को इसी टर्म पर अगर ब्रेक करें तो आठ दूनी सोलह आपने सुना ही होगा। ये सोलह को अगर ब्रेक करोगे आठ इंटू दो पर, ताकि इन दोनों को आप जोड़ोगे तो ये दस मिल जाएगा। लेकिन एक बात, यहाँ पे ये पहले से माइनस हुआ करता था और यहाँ पे ये प्लस दे रहा है, मतलब यहाँ पे कुछ और भी आपको देखना पड़ेगा, साइन के बारे में भी आपको समझना पड़ेगा। तो साइन के बारे में थोड़ा समझते हैं। यहाँ पे आठ और दो को गुना करें तो सोलह तो आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे प्लस आ रहा है। आप एक काम करो, इन दोनों में माइनस बैठा दो। अगर इन दोनों में माइनस बैठाओगे तब क्या होगा, आप चेक कर लो, पूरा इक्वेशन सेटिस्फाई करेगा। माइनस आठ को यदि माइनस दो से गुना करोगे तो माइनस माइनस प्लस होते हैं, प्लस सोलह वहां दिखेगा। साथ ही साथ इन दोनों को जब जोड़ोगे, आठ और माइनस दो को जोड़ोगे तो माइनस में दस देगा, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है लेकिन माइनस का साइन होता है। साथ ही साथ ये माइनस दस यहाँ पे अगर रिजल्ट देगा तो आगे भी तो एक माइनस हुआ करता था, जिसमें माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, यानी प्लस टेन है यहाँ पर दिख रहा है। यानी वो रूट्स कौन कौन से हैं, माइनस एट और माइनस दो।
Y square plus ten y plus twenty one is equal to zero. उसी कॉन्सेप्ट पे फिर से तो ये इक्कीस को ब्रेक करो, इक्कीस को ब्रेक करोगे सेवन इंटू थ्री आपको समझ में आ रहा होगा। साथ ही साथ यहाँ पे इन दोनों का प्रोडक्ट करोगे तो यहाँ पे ट्वेंटी वन दिखना भी चाहिए और जोड़ने पर दस भी दिखना चाहिए, दिख रहा है। लेकिन आगे आपका यहाँ पे माइनस होना चाहिए था, ये प्लस दिखा रहा है, तो माइनस करने के लिए क्या करेंगे, दोनों पे माइनस चढ़ा देंगे, जैसा अभी इससे पहले वाले क्वेश्चन में किए थे। जिससे क्या होगा, इन दोनों को जब गुना करोगे तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, जो प्लस ट्वेंटी वन यहाँ पे दिखाएगा। साथ ही साथ सात और तीन को जोड़ोगे तो माइनस दस होगा और माइनस माइनस यहाँ पे कटेगा तो प्लस हो जाएगा। ये सेटिस्फाई फील करा रहा है, यानी दोनों रूट्स यानी दोनों आंसर क्या होंगे, माइनस सेवन और माइनस थ्री। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। X square minus four x minus twenty one is equal to zero. इसी इक्वेशन को फिर ऐसे ही ब्रेक करते हैं इसी मोड पर, तो सात तिया इक्कीस आप जानते ही होंगे, सात तिया इक्कीस होता है। साथ ही साथ इन दोनों का डिफरेंस चार भी ला देगा, जो यहाँ पर आपको दिख रहा है, तो चार ला देगा। लेकिन यहाँ पे क्या है कि ये माइनस ट्वेंटी वन है, यानी इन दोनों में किसी में एक माइनस चढ़ाना पड़ेगा। सात में तीन जाएगा, मैंने कहा था, सात में अगर तीन जाएगा तो चार बचेंगे। ये माइनस, इसका टेंशन ना लो, माइनस तो पहले से वो होता था। आप देखो सात में से अगर तीन जाएगा चार हो गया, सात तिया इक्कीस माइनस इक्कीस आ भी जा रहा है, यानी सेटिस्फाई फील करा रहा है, तो वो दोनों रूट्स यानी दोनों आंसर क्या होंगे, सात और माइनस थ्री। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। A square minus four a minus five is equal to zero. आप यहाँ पे अगर समझोगे तो ये फाइव को तोड़ सकते हो, five into one, five into one क्या होता है, फाइव ही होता है। साथ ही साथ फाइव में अगर वन जाएगा तो माइनस में यहाँ फोर दिखने लगेगा, क्योंकि माइनस तो पहले से होता था, माइनस यहाँ पहले से होता था तो माइनस का टेंशन इसका नहीं है। लेकिन अगर फाइव में वन जाएगा यानी जाना है तो माइनस करना पड़ेगा, five into minus one that is minus five, इसीलिए तो यहाँ माइनस फाइव दिख रहा है, यानी ये सेटिस्फेक्शन फील करा रहा है ये दोनों रूट्स, कौन कौन सा, फाइव और माइनस वन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, फाइव भी होगा और माइनस वन भी होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। X square plus x minus twelve is equal to zero. अब ये ट्वेल्व को देख करके फील हो गया होगा, चार तिया बारह होते हैं, चार तिया बारह यानी चार में तीन जाएगा तो यहाँ पर एक दिखेगा। अब आप देखो यहाँ पर प्लस में है, इसमें ये अगर प्लस में है तो इसको आप कैसे प्लस में किए होंगे, ये तो शुरुआत में माइनस में होता था, तो ज़रूर इसका रिजल्ट आपका अंदर से माइनस आया होगा, जिसमें माइनस और माइनस अगर लड़ा होगा तो ये प्लस बन गया होगा। यानी चार और तीन में हम ऐसा क्या करेंगे जोड़ने पर ताकि ये माइनस में निकले आंसर, तो माइनस चार और प्लस तीन हुआ करता होगा, जिसमें माइनस चार में अगर तीन जाएगा तो माइनस वन आएगा, माइनस वन इंटू माइनस बाहर में भी माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। साथ ही साथ इन दोनों का प्रोडक्ट करो, चार तिया क्या होते हैं बारह, माइनस बारह यहाँ पर भी दिख रहा है, यानी राइट आंसर क्या होगा, माइनस चार भी होगा और प्लस तीन भी होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग हो गया, nine y square minus eighteen y plus five is equal to zero. आप बनाओगे वही तरीका से, यहाँ पे क्या है कि आपको जो रूट्स देखने हैं, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स को जिसे हम लोग ब्रेक करते हैं, ये प्रोडक्ट आपका इन दोनों का होगा। प्रोडक्ट यानी गुणनफल, यानी नौ पच्चीस पैंतालीस होता है, यहाँ पैंतालीस आप लिख लो, फोर्टी फाइव लिख लो। अब ये 45 को ब्रेक करो ऐसा ताकि बीच में जोड़ने पर आपका 18 आ जाए, क्योंकि दोनों रूट्स आपका गुना करने पर 45 होता है। पंद्रह या पैंतालीस आपने सुना ही होगा, पंद्रह को यदि तीन से गुना करोगे तो पैंतालीस हो जाते हैं। साथ ही साथ पंद्रह और तीन को अगर यहाँ पे जोड़ते हो, सम ऑफ रूट्स क्या देगा, अट्ठारह देगा। और ये माइनस का टेंशन है नहीं, माइनस तो पहले से होता था। तो पंद्रह और तीन आपका राइट आंसर होगा, जो कि आपके पास अवेलेबल। पंद्रह और तीन, माफ करिएगा ये राइट आंसर नहीं है, इसमें एक और काम करना पड़ेगा। पंद्रह और तीन अभी तक का राइट आंसर है। आप यहाँ पे फील करो पंद्रह तीन लाने के बाद फिर आगे और क्या करना है, इसमें हम लोग थोड़ा फोकस करते हैं। पंद्रह तीन कैसे आया ये मैंने आपको बताया अभी। ये पंद्रह तीन जब आप लेते आओगे तो पंद्रह और तीन के नीचे आप जो आगे नंबर देख रहे हो न्यूमरिक फॉर्म, उसे आप नीचे लगाओगे। ये नीचे लगाने के बाद पंद्रह बटा नौ और तीन बटा नौ दिख रहा है। पंद्रह बटा नौ और तीन बटा नौ को आप सॉल्व करना, क्या दिखेगा? पंद्रह बटा नौ और तीन बटा नौ को अगर हम सॉल्व कर देंगे तो ये क्या दिखेगा? पंद्रह बटा नौ अगर करेंगे तो ये तो कट रहा है ना तीन से पाँच बार में, तीन से तीन बार में, यानी पहला आंसर आ जाएगा पाँच बटा तीन। फिर क्या था आपका, एक था आपका यहाँ पर तीन बटा नौ, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, एक बटा तीन। तो पाँच बटा तीन और एक बटा तीन आपका राइट आंसर होगा। होप सो क्लियर हुआ होगा। और भी क्वेश्चन देखते हैं इसे। Two x square minus nine x plus ten is equal to zero. आप यहाँ पे अगर देखो इसमें इन दोनों का प्रोडक्ट देखना है, दस को यदि दो से गुना करोगे तो क्या मिलेगा, बीस मिलेगा। बीस यहाँ पे लिख दो। देन इसे आप ब्रेक करो, तोड़ो, तो पाँच चौके बीस आपने सुना होगा, यानी इनको तोड़ने पर पाँच और चार दोनों प्राप्त होंगे। साथ ही साथ ये प्रोडक्ट का काम हो गया, बीस दे रहा है, लेकिन इन दोनों को जोड़ने पर नौ देना चाहिए, नौ देता भी है। ये माइनस का टेंशन है नहीं हमें, माइनस तो पहले से होता है, जो कि यहाँ पर भी दिख रहा होगा आपको। तो पाँच और चार आपका आया है। अब इसे फाइनल आंसर देने के लिए क्या करना पड़ेगा, आगे जो नंबर दिख रहा है उसे इसमें डिवाइड लगा देना पड़ेगा। यानी एक आंसर आ गया पाँच बटा दो, तो दूसरा इसे जब काटोगे तो दो आएगा, यानी राइट आंसर पाँच बटा दो और दो होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताऊं उससे पहले मैं ये चाहता हूं कि इसमें काफ़ी मेहनत लगी है और आप जो है लाइक करके मेरी मेहनत को और आगे बढ़ा सकते हो। इससे और अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं इसमें दिखाऊंगा। बेहतर है कि आप मुझे भी उत्साहित करें। इस क्वेश्चन को जब मैं क्लियर करता हूं तो मैं ये उम्मीद लगाता हूं कि आपको ये समझ में आता होगा, और ये समझ में अगर आता है तो आप इसे लाइक ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करना।
क्वेश्चन पे आता हूँ। Eight x square minus seventy eight x plus one sixty nine is equal to zero. आप यहाँ पे वही कॉन्सेप्ट को फिर से लगाओगे, लेकिन यहाँ पे जब कॉन्सेप्ट लगाओगे तो प्रोडक्ट करने में थोड़ा मेहनत लग जाएगा आपको, इन दोनों का गुना करना पड़ेगा, तो ऐसे में तो वक्त काफ़ी लग जाएगा। तो इसे शॉर्ट करने के लिए आपको करना क्या चाहिए, ये एक BANK पीओ का क्वेश्चन है। आप यहाँ पे देखोगे ये 169 को आप आधा आधा में ब्रेक करो, यानी 13 का ये स्क्वायर है, 13 गुना 13 क्या होता है, 169 होता है। ये 8 को भी ब्रेक करो, ऐसे अगर आधा आधा नहीं ब्रेक हो सकता है ना, तो आप उसे करीब करीब तोड़ के रखना। जैसे 4 गुना 2 क्या होता है, 8, प्रोडक्ट के रूप में तोड़ना। आप यहाँ पे प्रोडक्ट यानी गुणनफल, आप यहाँ पे देखोगे इसे जब ब्रेक कर लोगे तो ये और ये इन दोनों का आप गुणनफल देख लो, 13 चौके क्या होता है, 52 होता है, ठीक है। अब आप बाकी के दो बचे हुए हैं उन्हें देख लो, 13 दूनी क्या होता है, 26। आखिर इन दोनों को गुना ही करना पड़ता है आपको। आप जब गुना कर लोगे तो देखना इन दोनों में जोड़ने या घटाने पर आपका बीच का वो मैटर आना चाहिए जो आपको यहाँ पर दिख रहा है 78। 52 और 26 को जोड़ोगे 78 हो जाते हैं, मतलब आप एकदम सही रास्ते पर हो। आप यहाँ पे अगर देखोगे, आप जब इसे जोड़ोगे तो ये 78 दे चुके। अब आपको आगे क्या करना है, ये माइनस का टेंशन तो है नहीं, ये माइनस तो पहले से होता था जो मैंने आपको शुरुआत से ही बताया है। आप यहाँ पे देखोगे फाइनल आंसर देने के लिए आपको करना क्या है, बीच का टर्म भी आ गया यानी सम ऑफ रूट्स आ गया, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स भी आ गया। तो अब आपको फाइनल आंसर देने के लिए शुरुआत का नंबर जो कि 8 है, यहाँ पर 8 से इसको डिवाइड लगाना चाहिए। 8 से इसको भाग लगाओगे तो 52 बाई एट, आप 4 से इसे काटो, 4 से ये 2 बार में, 4 से ये 13 बार में, यानी पहला का आंसर आया 13/2 और दूसरा आंसर इसका जो आ रहा है 2 से ये कट रहा है 4 बार में, 2 से कट रहा है 13 बार में, यानी 13/4। तो एक आंसर 13/2, दूसरा आंसर 13/4। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। ठीक उसी कॉन्सेप्ट को आगे लेते हुए अगर इसे भी आप ब्रेक करोगे, 169 देखोगे तो 13 इंटू तेरह जो भी मैंने आपको बताया, और ये 20 को देखोगे तो 4 गुना 5 20 होते हैं। आप 13 को जब 5 से गुना करोगे तो 65 आने वाले हैं, और 13 को जब 4 से गुना करोगे आगे वाला तो 13 चौके बावन आएंगे। अब आप देखो इन दोनों को जोड़ के क्या 117 आते हैं, बिल्कुल आते हैं, तो ये 117 आ जाएंगे। ये माइनस का टेंशन है नहीं, आपको भी पता है ये शुरू से होता है। तो 52 आया और एक 65 आया, क्या ये परफेक्ट रूट है? बिल्कुल नहीं, अभी काम आपका समाप्त नहीं हुआ है। तो काम समाप्त करने के लिए आपको आगे और क्या करना चाहिए, जो आगे टर्म है उससे आपको डिवाइड भी लगाना है, जो मैंने आपको बताया था। जब आप इसे डिवाइड लगाओगे तो क्या दिखेगा, ये 5 से कट रहा है 13 बार में और 5 से कट रहा है 4 बार में, यानी एक आंसर आ चुका है 13/4। ये भी देखो 4 से ये कट रहा है आपका 13 बार में और 4 से कट रहा है ये 5 बार में, यानी दूसरा आंसर भी आ गया 13/5। तो परफेक्ट आंसर 13/5, 13/4।
ये एक अच्छा क्वेश्चन है जिनमें लोग अक्सर कंफ्यूज होते हैं। कैसे कंफ्यूज होते हैं मैं आपको हिंट कर दूं। जैसे तीन और दो का प्रोडक्ट लेंगे तो आपका तीन दूनी छः माइनस छः आ जाएगा। तो माइनस छः को दो तरीके से तोड़ सकते हैं। एक तो आपका यहाँ पर हो गया छः गुना एक और एक हो गया तीन गुना दो। छः में अगर एक जाएगा तो पाँच बीच वाला ला देगा और तीन और दो को जोड़ोगे तो भी पाँच ला देगा। इसी में कन्फ्यूज़न होता है। आप यहाँ पे इसे अच्छे से समझो। यहाँ पे अगर देखोगे, अगर मैं इसे लेता हूँ नीचे वाले को, तो ये गलत हो जाएगा आंसर। कैसे गलत हो जाएगा? क्योंकि माइनस छः आपका आंसर आया था। अगर इसमें आप माइनस इसमें लगाओ या तीन में लगाओ, आपका जोड़ने में कभी भी पाँच नहीं आएगा। अगर आप ये सोच रहे हैं दोनों में लगा दे तो सर, तो यहाँ पर देखो तो बीच वाले में तो प्लस पाँच ला दोगे, लेकिन इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस छः नहीं होगा। इन दोनों का प्रोडक्ट हो जाएगा केवल और केवल छः। होप सो आपको समझ में आ रहा होगा। हम लोग यहाँ पे देखते हैं जो राइट है उसे हम लोग कैसे बनाएंगे। जैसे ही आप छः गुना एक करोगे तो आप छः में अगर एक घटाओगे तो ये पाँच देंगे, जो छः और एक को घटाओगे तो पाँच देंगे, लेकिन आगे तो माइनस लगा रहता था सर, ये प्लस कैसे होगा? यानी कि आपको ये माइनस हटा करके सीधा छः में लगाना पड़ेगा। यानी आपका कोई भी तरह का कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कहाँ पे माइनस लगेगा और कहाँ पे नहीं लगेगा। छः में अगर एक जाएगा तो ये रिजल्ट क्या देगा? माइनस पाँच देगा। छः में अगर एक जाएगा यानी प्लस करेंगे तो ये माइनस पाँच देगा, माइनस और माइनस बीच वाले टर्म तो प्लस हो जाएंगे चूंकि ये ऑलरेडी नेगेटिव होते थे। चलो ठीक है, ये टर्म मिल गया कि एक माइनस छः होगा और एक एक होगा, जिसे आप गुना करोगे तो भी आ जाएगा और तोड़ोगे तो भी आ जाएगा। तो आप यहाँ पे देखो माइनस छः एक आया है और एक एक आया है। अब आगे क्या करना है, तीन से इसको भाग भी लगाना है, ये नहीं भूलिए। तीन से कैसे क्यों भाग लगाना है, क्योंकि आगे में तीन है। अब जब इसे डिवाइड लगाओगे तो ये माइनस दो देगा और इसे डिवाइड लगाने की जरूरत नहीं है, ये ऑलरेडी डिवाइडेड है, यानी फ्रैक्शन पे कटने वाला नहीं है। तो एक में माइनस टू आया, एक में एक बटा तीन आया। ये क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट करके मुझे बताना। ये टॉपिक आपको कैसा लगा ये भी मुझे ज़रूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो आप मुझे लाइक दें, मेरे इस वीडियो को पसंद करें, दोस्तों के बीच में शेयर करें, चैनल पर नए हो फिर से कह रहा हूँ सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।